Hello student, welcome back और मैं VIKASH MATHS ACADEMY। तो स्टूडेंट, आज के वीडियो में क्या करने वाले हैं, Chapter 3 जो आपका Function मैंने स्टार्ट किया है। प्रीवियस वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है या प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हैं स्टूडेंट। उसमें हमने बताया कि Function क्या होता है, ठीक है, उसमें एग्जाम्पल भी कराया है, वो देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसके बाद से ये समझ में आएगा आपको, ठीक है। तो इस वीडियो में क्या करने वाले हैं स्टूडेंट, हम पढ़ने वाले हैं कि difference between relation and function. Relation और Function में क्या डिफरेंट होता है, पहला टॉपिक ये रहेगा। दूसरा टॉपिक हम ये पढ़ने वाले हैं कि इक्वालिटी ऑफ Function क्या होता है, मतलब Equal Function किसे बोलते हैं स्टूडेंट। टू Function रहेगा, उससे प्रूव करना रहेगा कि वो इक्वल है कि नहीं है, ठीक है, तो वो देखने वाले हैं। और उसी से रिलेटेड तीन क्वेश्चंस इस वीडियो में कवर करने वाले हैं स्टूडेंट। तो ये इतने जो टॉपिक है, थ्री टॉपिक है, उसको इस वीडियो में कवर करेंगे स्टूडेंट। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं, देखते हैं स्टूडेंट कि difference between relation and function क्या होता है स्टूडेंट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा स्टूडेंट, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं स्टूडेंट, देखते हैं कि difference of relation and function क्या होता है, जो हमारा पहला टॉपिक है। तो देखिए स्टूडेंट, क्या डिफरेंस है relation और Function में, ठीक है। तो जो भी तीन पॉइंट है मैंने यहाँ पर रिटर्न कर दिया स्टूडेंट। एक एक पॉइंट जो है आसानी से हम समझते हैं स्टूडेंट, बहुत इजीली आप समझ जाएंगे क्या डिफरेंस होता है relation और Function में स्टूडेंट। तो पॉइंट नंबर वन क्या है स्टूडेंट, जो relation में आपका, कि R is relation from set A to B is a subset of A cross B। जो relation क्या होता है, subset of A cross B होता है स्टूडेंट, ठीक है, इतना बात आपको पता है। And domain of R be a subset of A। जो relation का जो डोमेन होता है स्टूडेंट वो क्या होता है, वो सबसेट ऑफ ए होता है, मतलब ए का ही क्या होता है, सबसेट होता है। बात समझ में आ रहा है। तो ये होता है relation में कि जो डोमेन होता है relation का वो क्या होता है, सबसेट होता है सेट ए का। But in relation, but in function, sorry, but in function क्या होता है स्टूडेंट कि in function from A to B, अगर ए टू बी Function है स्टूडेंट, Function है ए टू बी अगर एफ कोई, तो is a domain of F must be is equal to set B, equal to be set A। मतलब कह रहा है कि कोई अगर Function है ए टू बी तो उसका डोमेन जो होगा वो सेट ए ही होगा। बात समझ में आ रहा है। तो देखिए ह्यूज डिफरेंस हो रहा है relation और Function में। Relation में क्या बोल रहा है कि उसका डोमेन जो होगा सबसेट होगा सेट ए का, but in function the domain of function is must be is equal to set A, मतलब सेट ए के इक्वल रहेगा Function में स्टूडेंट। तो ये होता है ह्यूज डिफरेंस होता है स्टूडेंट relation और Function में, पहला डिफरेंस होता है। सेकेंड पॉइंट देते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं, उससे भी समझ जाएंगे न्यूमेरिकली। ये आप पहले पॉइंट समझ लीजिए, उसके बाद से एग्जांपल्स लेते हैं, उस पर एक अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है स्टूडेंट। सेकेंड पॉइंट क्या होता है कि in relation one element of set A may be related to more than one element of set B। Relation में क्या होता है स्टूडेंट कि सेट ए का एक एलिमेंट या एक से ज्यादा एलिमेंट जो होंगे सेट बी में एक या एक से अधिक एलिमेंट्स के साथ एसोसिएट कर सकते हैं, मतलब रिलेट कर सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं स्टूडेंट सेट बी में। लेकिन Function में क्या होता है स्टूडेंट, Function में आपने पता ही है आपका Function का डिफिनेशन क्या होता है कि सेट ए का एक एलिमेंट जो होगा सेट बी में एक ही एलिमेंट के साथ एसोसिएट हो सकता है। तो ये होता है सेकेंड डिफरेंस, बात समझ में आ गया। थर्ड डिफरेंस देखते हैं स्टूडेंट क्या होता है कि in a relation some element may not be related to any element of set B. Relation में क्या होता है कि सेट ए के कुछ एलिमेंट जो होते हैं वो सेट बी में ना भी एसोसिएट होंगे तभी वो क्या होता है, वो relation होता है। ठीक है, सेट ए के कुछ एलिमेंट सेट बी में ना भी कनेक्ट हो, ना भी एसोसिएट हो, तभी क्या होता है, वो relation कहलाता है कि हाँ वो relation है। लेकिन Function में क्या होता है स्टूडेंट, कंडीशन क्या होता है, Function में ये कंडीशन होता है कि the function in function all element of set A must be related to set B. Set A के सारे एलिमेंट जो होना चाहिए सेट बी में एसोसिएट होना चाहिए, रिलेट होना चाहिए, कनेक्ट होने चाहिए स्टूडेंट सेट बी के एलिमेंट से। तो ये तीन डिफरेंस होता है स्टूडेंट relation और Function में, जो मैंने आपको क्लियर करा दिया है। ठीक है, तो ये डिफिनेशन को नोट कर लीजिएगा। आपका जो है एक्सरसाइज 3.1 में क्वेश्चन नंबर जो 3 है स्टूडेंट, यही पूछा है कि relation और Function में क्या डिफरेंस होता है, तो वो यही आपको लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप नोट कर लीजिए, मैं उसको उस क्वेश्चन को नहीं कराऊंगा स्टूडेंट। ठीक है, क्योंकि एक बार लिख दिया है फिर एक बार वहां पे लिखूंगा तो वीडियो लेंथी हो जाता है स्टूडेंट। ठीक है, तो इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए और माइंड में अपना एकदम अच्छे से बैठा लीजिए, क्योंकि कोई भी पूछ सकता है कि relation और Function में क्या डिफरेंस होता है। बात समझ में आ रहा है स्टूडेंट? तो ये डिफरेंस होता है। चलिए एक एग्जाम्पल्स लेते हैं न्यूमेरिकली, उससे समझते हैं इस डिफिनेशन को स्टूडेंट, आसानी से समझ में आ जाएगा, अच्छे तरीके से सारा चीज़ समझेंगे। तो बस लाइन बाय लाइन देखते जाइए वीडियो। ये वीडियो नंबर 2 है स्टूडेंट आपका Function का। ठीक है, तो इसे हम एज कर रहे हैं, आप नोट कर लीजिएगा वीडियो को पोस्ट करके। तो देखिए स्टूडेंट, अब एक एग्जाम्पल लेते हैं, उससे हम पॉइंट क्लियर करते हैं कि क्या होता है relation और Function में। स्टूडेंट यहाँ पे हमने एक एग्जाम्पल लेता हूं इसी से रिलेटेड। ठीक है, एग्जाम्पल नंबर 1, आपका सेट ए दिया है स्टूडेंट, 1 2 3 एलिमेंट दिया है। सेट बी क्या दिया है आपका, 4 5 आपका मान लीजिए कि एलिमेंट दिया है सेट बी। ठीक है स्टूडेंट, तो आप ए क्रॉस बी फाइंड कर लीजिए। A cross B, A cross B क्या होगा स्टूडेंट, थोड़ा निकालिए यहाँ से, 1 कामा 2 कामा 3, और यहाँ पे आएगा क्रॉस बी है तो बी आएगा 4 कामा 5। तो यहाँ पे क्रॉस निकालेंगे तो क्या आएगा 1 कामा 4। ठीक है, 1 कामा 4। दूसरा क्या आएगा student, 1 comma 5, 2 comma 4, 2 comma 5, 3 comma 4, 3 comma 5। ये आपके एलिमेंट होंगे ए क्रॉस बी के। बात समझ में आया? ए क्रॉस बी के एलिमेंट होगा। तो स्टूडेंट relation क्या होता है बेसिकली, ए क्रॉस बी का सबसेट होता है, होता है कि नहीं होता है? तो हम यहाँ पे आपको पता है, we know that We know that student कि relation is a subset of A cross B. आपने relation का डेफिनेशन पढ़ा होगा तो ये आया होगा कि relation क्या होता है, ए क्रॉस बी का ही सबसेट होता है, पार्ट होता है। तो हम एक यहाँ पे आर वन relation डिफाइन कर लें स्टूडेंट। आर वन एक relation है आपका, आर वन एक relation है, तो इसमें से कुछ ना कुछ पार्ट ले लीजिए, क्योंकि नंबर ऑफ relation अगर निकालें तो क्या होता है, नंबर ऑफ relation निकालने का formula two to the power m into n होता है। तो एम इंटू एन मतलब क्या, ये एम है, ये एन है, यहाँ पे तीन एलिमेंट है और यहाँ पे दो एलिमेंट है, तीन दूनी छह, मतलब नंबर ऑफ relation निकाले स्टूडेंट, relation कितना बनेगा, टू टू the power six, और this is the huge amount of number, बहुत लॉट ऑफ नंबर हो सकते हैं। टू टू the power six मतलब सिक्सटी फोर हो जाएगा, सिक्सटी फोर relation बन सकते हैं इन सेटों से। तो हम कुछ relation बनाते हैं, पॉसिबल नहीं है सिक्सटी फोर बनाना, तो कुछ बनाते हैं स्टूडेंट। तो आर वन relation क्या करिए, कुछ भी उठा लीजिए यहाँ से, कुछ ना कुछ एलिमेंट, वन कामा फोर हो गया एक, और एक क्या हो गया वन कामा फाइव को उठा लेते हैं, और एक क्या होता है टू कामा फोर को उठा लेते हैं, एक ये relation हो गया आपका, हो सकता है मे बी पॉसिबल हो सकता है ये relation, ठीक है स्टूडेंट। एक आर टू relation बना लीजिए, आर टू relation बना लीजिए, तो आर टू एक relation बना लीजिए यहाँ से स्टूडेंट, टू कामा फाइव, एक हो सकता है three comma four, three comma four, और एक क्या होता है थ्री कामा फाइव, क्योंकि क्या है ये सबसेट ही है, ए क्रॉस बी का सबसेट ही है, ये आपका आर टू relation हो गया, आर टू relation हो गया। और एक स्टूडेंट आर थ्री को देखिए, आर थ्री हम यहाँ से एक relation बना लेते हैं जिसमें क्या होता है वन कामा फोर भी आता है, टू कामा फाइव भी आता है, थ्री कामा फोर आता है, और एक बस इतने तीन एलिमेंट आते हैं स्टूडेंट, ठीक है, ये आते हैं एक आर थ्री relation. ध्यान दीजिएगा, ये तीन relation हमने बनाया इस सेट के मदद से, बात समझ में आ रहा है। तो देखिए इन तीनों relation से हम Function और relation में डिफरेंस बताते हैं आपको क्या होता है। पहला पॉइंट क्या बोलता है कि जो डोमेन अगर निकालता है, डोमेन होता है relation का, वो क्या होता है, ए का सबसेट होता है, ए का सबसेट होता है relation में। तो देखिए स्टूडेंट, अगर हम आर वन का यहाँ पर डोमेन निकाल लें, डोमेन निकालना है स्टूडेंट आर वन का, तो क्या आएगा वन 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 टू, मतलब क्या आएगा वन टू आएगा, यही तो आएगा। फर्स्ट एलिमेंट क्या होता है, डोमेन होता है, बात समझ में आ रहा है। तो ये देखिए वन कामा टू ये क्या है, ये किसका सबसेट है, सेट ए का सबसेट है। फर्स्ट एलिमेंट सेट ए का सबसेट है, तो हम लिख सकते हैं क्या आएगा, subset of set A, subset of set A equal to भी हो सकता है, कभी कभी डोमेन सेट ए के भी इक्वल हो सकता है relation में, ठीक है स्टूडेंट, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो क्या हो रहा है, ए का सबसेट आ रहा है, लेकिन Function में स्टूडेंट क्या होता है, Function में पूरा सेट ए ही होता है हमेशा डोमेन। तो डिफरेंस समझ में आया, relation का क्या होता है कि ए का सबसेट होता है, लेकिन अगर हम Function को दिखाएं तो Function में क्या होता है, पूरा सेट ए ही होता है आपका डोमेन होता है। तो पहला डिफरेंस क्लियर हो गया स्टूडेंट, ठीक है। दूसरा डिफरेंस क्या बोलता है, दूसरा डिफरेंस ये बोलता है कि सेट ए के जो होते हैं एलिमेंट, सेट ए का एलिमेंट जो होता है स्टूडेंट वो क्या होता है, एक या एक से अधिक एलिमेंट सेट बी में कनेक्ट कर सकता है relation में। सेट ए का एलिमेंट सेट बी में बहुत सारे एलिमेंट के साथ कनेक्ट कर सकता है एक एलिमेंट relation में, बेसिकली relation में होता है। और Function में क्या होता है कि सेट ए का एक एलिमेंट एक ही एलिमेंट के साथ सेट बी में कनेक्ट होगा। बात समझ में आ रहा है? तो वो देखिए वो डिफरेंस यहाँ पर है। आर टू को थोड़ा देखिएगा या आर वन को देख लीजिए। तो आर वन देखिए वन किससे किससे कनेक्ट है, वन जो है फोर के साथ कनेक्ट है, वन जो है फाइव के साथ कनेक्ट है, तो ये तो relation है। लेकिन हम पूछे कि आर वन क्या relation Function है, तो बोलेंगे कि नहीं है। क्यों नहीं Function है? क्योंकि वन जो है फोर के साथ भी कनेक्ट है और वन जो है फाइव के साथ भी कनेक्ट है, इस रीजन से भी Function नहीं है। और देखिए वन तो कनेक्ट है दो एलिमेंट के साथ, तो Function नहीं है। बात समझ में आ रहा है? तो Function की बात करें तो आर वन Function नहीं है, ठीक है। तो, तो सेकेंड पॉइंट भी क्लियर हो गया कि ये दो दो एलिमेंट के साथ relation में कनेक्ट हो सकता है लेकिन Function में नहीं हो सकता है। बात समझ में आ गया? तो ये जो आर वन आपका होगा relation तो है, आर वन जो है आपका relation है लेकिन Function नहीं है। क्यों नहीं है वो भी बात क्लियर आ गया। थोड़ा सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं। तो देखिए टू जो है फाइव के साथ कनेक्ट है, थ्री जो है फोर के साथ कनेक्ट है और थ्री जो है फाइव के साथ कनेक्ट है, ठीक है। तो इसका भी देखिए जो आपका डोमेन निकालेंगे स्टूडेंट, डोमेन निकालेंगे तो डोमेन क्या होता है, टू टू थ्री फाइव होगा, डोमेन इसका होगा, ठीक है। तो डोमेन ये क्या होगा, ये किसका पार्ट है, domain two three five, sorry two three two three होगा ना, टू और थ्री थ्री दो बार है, फाइव कहाँ है, फाइव तो ही नहीं। तो ये क्या है, सबसेट है किसका, सेट ए का सबसेट है डोमेन, ठीक है। और देखिए स्टूडेंट दो जो ये थ्री जो है टू एलिमेंट के साथ कनेक्ट है, एक फोर के साथ कनेक्ट है और एक फाइव के साथ कनेक्ट है। जब कनेक्ट है तो ये relation तो है लेकिन Function नहीं है आपका। यहाँ से भी बात समझ में आ रहा है कि जो are to जो है वो क्या है, relation तो है लेकिन वो Function नहीं है, ठीक है स्टूडेंट। और देखिए स्टूडेंट ये देखिए सेट ए के एलिमेंट वन जो वन टू थ्री दिया है ना, इसमें कौन है, टू और थ्री बस कनेक्ट है, वन तो कनेक्ट ही नहीं किसी से, मतलब सेट ए का एक एलिमेंट तो कनेक्ट ही नहीं है इस relation में किसी भी से सेट बी में, तो तभी ये relation है, लेकिन ये क्या है, Function नहीं हो सकता। क्यों कि ए का जो है सेट ए का सारा एलिमेंट क्या है, सेट बी में कनेक्ट नहीं है, मतलब वन क्या है, सेट बी में कनेक्ट नहीं है, इसकी वजह से रीजन से भी Function नहीं हो सकता है। तो सेकेंड ये थर्ड वाला भी आपका पॉइंट क्लियर हो गया, Function का जो आपका relation ऑफ Function का जो पॉइंट था वो भी पॉइंट क्लियर हो गया। और आर थ्री को यहाँ पर देखिए, तो आर थ्री देखिए वन भी फोर से कनेक्ट है, टू भी जो है फाइव से कनेक्ट है और आपका थ्री भी जो है फोर से कनेक्ट है, तो ये तो एक relation है, बात समझ में आ रहा है, relation तो है। लेकिन देखिए एक जो है फोर से कनेक्ट है, टू जो है फाइव से कनेक्ट है, थ्री जो है फोर से कनेक्ट है स्टूडेंट। मतलब हर एक सेट ए का एलिमेंट, सेट वन टू थ्री दिया है ना, तो वन टू थ्री देखिए हर एक एलिमेंट जो क्या है वो बी में कनेक्ट है आपका, बी में क्या है, कनेक्ट है। तो इसके रीजन की वजह से क्या है ये, ये आपका जो आर थ्री जो relation है, जो ये आर थ्री relation है स्टूडेंट, आर थ्री जो आर थ्री आपका relation है, ये क्या है आपका एक Function है। ये क्या है आपका एक Function है, क्योंकि ए के सारे एलिमेंट क्या है सेट बी में कनेक्ट है, पहली बात। और इसका डोमेन भी देखिए, वन डोमेन जो होगा सेट ए होगा, और यहाँ पर भी डोमेन निकालेगा तो वन टू थ्री आ रहा है, तो ये क्या है डोमेन भी इसका वन टू थ्री आ रहा है, ये सेट ए के इक्वल आ रहा है, तो ये भी पॉइंट क्लियर करता है, ठीक है स्टूडेंट। और सेट ए का सारा एलिमेंट सेट बी में कनेक्ट है, तो ये भी पॉइंट क्लियर करता है कि ये क्या है आपका एक Function है स्टूडेंट। तो I hope कि एक एग्जाम्पल के मदद से आपको क्या होगा डिफरेंस पता चल गया होगा कि relation और Function में क्या डिफरेंस होता है स्टूडेंट। बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है, समझ में आया होगा स्टूडेंट, ठीक है। तभी भी कोई डाउट रहा है तो कमेंट करिएगा, या मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट VIKASH MATHS ACADEMY उससे फॉलो करके मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, देखते हैं आपको कि Equal Function क्या होता है। ये तो समझ में आ गया कि difference between relation and Function क्या होता है स्टूडेंट। तो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हमारा जो Equal Function क्या है, ठीक है। तो हम इरेज करने जा रहे हैं इसको, नोट कर लीजिएगा। देखिए स्टूडेंट, आपका जो सेकेंड टॉपिक क्या है, Equal Function क्या होता है, उसको हम समझते हैं स्टूडेंट कि डिफिनेशन क्या होता है Equal Function को, दो Function को इक्वल कब कहेंगे। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर डिफिनेशन दिया हुआ है, देखिए two Function f and g are said to be equal if, मतलब जो आपके Function है एफ और एक जी Function है, कब इक्वल होंगे उसके कुछ कंडीशन दिए हैं। इफ, पहला कंडीशन ये स्टूडेंट है कि domain of f, domain of f is equal to domain of g, मतलब दोनों Function के डोमेन क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। पहला कंडीशन ये बोलता है कि दो Function इक्वल कब होंगे, तो पहला कंडीशन ये बोलता है स्टूडेंट कि दोनों Function के डोमेन जो होना चाहिए वो इक्वल होना चाहिए, फर्स्ट कंडीशन। सेकेंड कंडीशन क्या बोलता है स्टूडेंट कि codomain of f is equal to codomain of g, मतलब दोनों Function के कोडोमेन भी क्या होना चाहिए, आपस में इक्वल होना चाहिए। सेकेंड पॉइंट ये है। थर्ड पॉइंट क्या होता है कि f x, f of x is equal to g of x, मतलब दोनों Function की जो क्या है वैल्यू है, वैल्यू ऑफ ए Function क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए for every x belongs to their common domain, मतलब इन दोनों Function के कॉमन डोमेन में इन दोनों Function के वैल्यूज होना चाहिए वो भी इक्वल होना चाहिए। मतलब f of x is equal to g of x, मतलब मान लीजिए कि एफ कोई एक Function है, मतलब एक रूल है कोई सेट में, तो क्या होना चाहिए, हर एक एक्स की वैल्यू पे, हर एक एक्स की वैल्यू पे जो एफ की जो वैल्यू आएगी वो क्या आना चाहिए, इक्वल आना चाहिए। हर एक जी की एक्स की वैल्यू पे जो जी की वैल्यू आएगी वो क्या होना चाहिए, इक्वल आना चाहिए। मतलब f x is equal to g x आना चाहिए। उसके हर एक दोनों के अगर डोमेन क्या हो, कॉमन हो तब। अगर ये तीन कंडीशन को सेटिस्फाई करता है कोई भी Function, तब हम Function को क्या बोल सकते हैं, then we say that the function f and g are equal, that is f equal to g, मतलब दोनों Function को हम इक्वल दिखा सकते हैं। तो ये आपको तीनों कंडीशन लर्न होना चाहिए स्टूडेंट। कोई भी Equal Function अगर प्रूव करना है तो क्या कंडीशन है कि पहला कि दोनों Function के डोमेन इक्वल होने चाहिए, दूसरा दोनों Function के कोडोमेन इक्वल होने चाहिए, और तीसरा value of the functions of the both functions are equals, मतलब f x is equal to g x in their common domain, मतलब दोनों के कॉमन डोमेन पे दोनों की वैल्यू क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए स्टूडेंट। तो ये आपका Equal Function का डेफिनेशन स्टूडेंट। आइए एक एग्जांपल्स लेते हैं, अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा स्टूडेंट एज कंपेयर टू, मतलब डेफिनेशन समझ में आ गया था और जो हाफ पोर्शन है एक एग्जांपल लेंगे स्टूडेंट ना, तो वहां से आपको अच्छे तरीके से पूरा क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट। तो आइए देखते हैं स्टूडेंट एग्जांपल्स इस Equal Function पे क्या है आपका। तो देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर आपका वन क्या है। क्वेश्चन नंबर वन ये है कि let A is equal to set दिया है आपका वन टू आपका सेट ए का एलिमेंट है, सेट बी का जो आपका है थ्री सिक्स जो आपका एलिमेंट है सेट बी का, and f is a function from A to B. तो कोई भी Function को राइट करने का मैंने तरीका बताया था कि इसको क्या पढ़ते हैं कि f is a function from A to B, ठीक है, is given by f x is equal to x square plus two. मतलब ये क्या है, ये एफ जो है, एफ का रूल है कि f x is equal to क्या होना चाहिए, एक्स स्क्वायर प्लस टू होना चाहिए, ठीक है। जो इन सेट को जोड़ता है उसका रूल क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस टू होना चाहिए, ठीक है। ये बात समझ में आ रहा है स्टूडेंट। उसी तरीके से and and g is a function from A to B given by g x, यहां पे जी एक्स होगा स्टूडेंट, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, मतलब g x is equal to क्या है, थ्री एक्स है। जो g x is equal to क्या है, थ्री एक्स है, मतलब इन दोनों Function इस सेट और सेट बी को जोड़ने वाला रूल क्या है, g x is equal to three x. इसका कहने का मतलब ये है चेक एफ और जी आर इक्वल और नॉट, हमें चेक करना है कि दोनों Function इक्वल है या नहीं है स्टूडेंट, ठीक है। बात समझ में आ रहा है। तो हमें पहले देखिए यहाँ पे हमें गिवन क्या दिया है स्टूडेंट, वो लिख लेते हैं। गिवन हमें दिया है कि एफ जो है Function है set A to set B में, क्या दिया है कि f x is equal to क्या दिया है, एक्स स्क्वायर प्लस टू दिया है। और क्या दिया स्टूडेंट, जी जो आपका Function है ए टू बी और g of x is equal to क्या दिया आपका, थ्री एक्स दिया है, ये आपको दिया है। तो यहां से देखिए स्टूडेंट, यहां से देखिए क्या करना है, Equal Function को प्रूव करने के लिए क्या चेक करना पड़ेगा, उसका डोमेन दोनों इक्वल है कि नहीं है, दोनों Function के कोडोमेन इक्वल है कि नहीं है, और value of the function equal है कि नहीं, कि f x is equal to g x equal है कि नहीं स्टूडेंट, ये हमें चेक करना रहता है। तो देखिए स्टूडेंट, इस देखिए एफ Function का भी डोमेन क्या है, ए है, जी Function का भी डोमेन क्या है आपका, ए है, मतलब इन दोनों का डोमेन तो इक्वल हो गया, पहला कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। दूसरा क्या होता है, जो एफ Function का कोडोमेन क्या है, बी है, जी Function का कोडोमेन क्या है, बी है, मतलब दोनों क्या है, दोनों इक्वल है। तो पहला हमने यहां पर देखा, सिंस हम ये देखा कि domain of domain of domain of f is equal to domain of g, domain of g, बात समझ में आ रहा है, वो एक क्या है, इक्वल टू सेट ए के है, बात समझ में आ रहा है। ये फर्स्ट एलिमेंट क्या होता है, ये जो फर्स्ट सेट क्या कहलाता है, डोमेन कहलाता है, सेकंड क्या कहलाता है, कोडोमेन कहलाता है, बात समझ में आ रहा है। तो ये हमने देख लिया। एंड और क्या देखा कि codomain of Codomain of f is equal to codomain of g, ये भी देख लिया। दोनों का जो कोडोमेन है वो भी इक्वल है, वो क्या है, वो बी के इक्वल है, सेट बी है कोडोमेन इसका। बात समझ में आ रहा है, इतना बात समझ में आ गया। अब हमें क्या करना है, इसकी वैल्यू को चेक करना है कि एफ एफ एक्स की जो वैल्यू आ रही है वो जी एक्स की इक्वल आ रही है कि नहीं आ रही है। तो क्या करिए, ये जो है ए जो होता है, ये एक्स की जो वैल्यू होती है वो क्या होता है, वो सेट ए होता है। जो एक्स की वैल्यू क्या होती है यहाँ पे, वो सेट ए होता है, तभी तो हम इसमें पुट करते हैं तो क्या आता है हमें, एफ एक्स आता है, एफ एक्स की वैल्यू आती है। तो जितने भी ए, ए, ए में जितने भी नंबर दिए हैं ना, वहाँ पे एक्स एक्स पुट करके चेक करिए। तो f x is equal to क्या हो दिया आपका, x square plus two f, ठीक है। और एक्स क्या बिलोंग करता है, एक्स बिलोंग करता है सेट ए को, मतलब ये वाला एलिमेंट को बिलोंग करता है, ठीक है। तो यहाँ पुट करिए स्टूडेंट, तो एफ अगर मान लीजिए वन है, पहला एलिमेंट क्या है सेट ए में वन है, तो एक्स जगह पे वन पुट करिए, तो वन का स्क्वायर प्लस टू करेंगे तो क्या आएगा, one plus two is equal to क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। मतलब एफ वन वन की वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई। उसी तरीके से एफ टू की वैल्यू पुट करिए, एफ टू तो टू का square plus two is equal to क्या आ जाएगा, टू का स्क्वायर फोर और plus two is equal to क्या आ गई, एफ टू की वैल्यू सिक्स आ गई। उसी तरीके से यहाँ पे स्टूडेंट जी एक्स की वैल्यू चेक करिए, जी एक्स इक्वल टू क्या दिया हमें, थ्री एक्स दिया है, तो जी वन की वैल्यू क्या आएगी, थ्री इंटू वन, तो क्या आ गया, थ्री आ गया। उसी तरीके से जी ऑफ टू क्या आएगा, three into two is equal to क्या आ गया, सिक्स आ गया। तो देखिए स्टूडेंट, एफ वन भी क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है, जी वन भी क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है, एफ टू भी क्या आ रहा है, सिक्स आ रहा है, और जी टू भी क्या आ रहा है, सिक्स आ रहा है। मतलब एक्स के जो वैल्यू पुट कर रहे हैं Function में हमें, तो दोनों जो वैल्यू मिल रही है एफ की और जी की, दोनों क्या आ रहा है, इक्वल ही मिल रहा है, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो यहाँ से हम स्टूडेंट हम लिख सकते हैं कि जो आपका Function ऑफ एफ एक्स जो है वो क्या है, जी एक्स के इक्वल है, ये बात लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों की वैल्यू देखिए इक्वल मिल रहा है। तो यहाँ से स्टूडेंट लिख सकते हैं कि f x is equal to क्या है, जी एक्स है। बात समझ में आ रहा है। तब हम लिख सकते हैं यहाँ पे, ये तो हो गया, यहाँ पे आ जाइए, थोड़ा सा स्पेस कम पड़ रहा है, तो यहाँ पे हम स्टूडेंट क्या लिख सकते हैं कि hence, hence f and g are equal, ऐसे लिख सकते हैं, hence function f and g are equal, equal function, ठीक है, Equal Function है। क्यों? कि इसके डोमेन भी इक्वल हो गए आपस में, को डोमेन भी इक्वल हो गए और वैल्यू ऑफ the Function भी इक्वल हो गए, that is f is equal to g, ठीक है। यहां से हमने चेक कर लिया कि दोनों Function जो क्या है वो इक्वल है। तो ये रहा student question number one. I hope आपको समझ में आया होगा स्टूडेंट अच्छे से। आइए देखते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया हुआ है।
देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया आपका, क्वेश्चन नंबर टू ये दिया है कि लेट एफ जो आपका Function है उसका जो कहाँ से जा रहा है, real number except two to real number जा रहा है, ठीक है स्टूडेंट। इससे पढ़ते हैं एक्सेप्ट टू, मतलब रियल नंबर है बस टू को छोड़कर, माइनस का मतलब यही तो होता है, ठीक है। Be defined by f x is equal to x square minus four upon x minus two and g x जो जी जो Function है आपका are to are जा रहा है, मतलब रियल टू रियल जा रहा है, ठीक है। Be defined by g x is equal to x plus two, तो find whether f is equal to g और नॉट। हमें चेक करना है कि दोनों Function Equal है कि नहीं है स्टूडेंट। देखिए पहले क्या करें, जो गिवन दिया है हम उसको लिखते हैं स्टूडेंट, ठीक है। गिवन जब लिख लेंगे ना तो आसानी समझ में आने लगता है कि क्या क्या दिया हुआ है और क्वेश्चन का हिंट की तरह काम करता है स्टूडेंट गिवन, ठीक है। तो दिया है एफ जो जा रहा है आपका Function R except two to real number, ठीक है। और f x is equal to क्या दिया है कि x to the power two minus four upon x minus two, ये दिया आपका Function, ठीक है स्टूडेंट। और जी दिया है आपका Function जो are to are जा रहा है, रियल टू रियल जा रहा है, और g x is equal to क्या दिया है, एक्स प्लस टू, ये दिया आपका, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए यहाँ से डोमेन निकाल, देखिए कि दोनों का Equal है कि नहीं है Function का। तो स्टूडेंट यहाँ पे देखिए डोमेन ऑफ एफ क्या आ रहा है, डोमेन ऑफ एफ यहाँ से सिंस डोमेन ऑफ एफ जो आ रहा है स्टूडेंट आपका क्या आ रहा है, आर, रियल नंबर। ये जो होता है फर्स्ट जो होता है, फर्स्ट ये जो सेट होता है वो क्या करता है, डोमेन कहलाता है। तो रियल नंबर है एक्सेप्ट टू, मतलब रियल नंबर तो है बस टू को छोड़कर, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो ये इसका डोमेन आ गया। डोमेन ऑफ जी देखिए student, domain of g, g का डोमेन देखिए थोड़ा, तो जी का डोमेन क्या आ रहा है यहाँ पे देखिए रियल नंबर है, तो रियल नंबर आ गया जी का। और यहाँ पे देखिए स्टूडेंट को डोमेन, को डोमेन ऑफ एफ क्या है, आर है, तो आर ऐसे लिख देंगे, ठीक है। कोडोमेन ऑफ जी Function क्या है आपका, यहाँ पे देखिए कोडोमेन क्या है, यहाँ पे आर है तो आर है। तो कोडोमेन देखिए स्टूडेंट, कोडोमेन तो दोनों का क्या है, आर आर है, Equal है, है कि नहीं है, कोडोमेन Equal है। लेकिन स्टूडेंट यहाँ पे डोमेन देखिए, डोमेन क्या बोल रहा है, इसका डोमेन ऑफ एफ क्या है, रियल नंबर है एक्सेप्ट टू, टू को छोड़कर, मतलब रियल नंबर में से टू निकाल देंगे तो बाकी जो एलिमेंट बचेगा वो क्या कहलाएगा, डोमेन ऑफ एफ कहलाएगा। लेकिन डोमेन ऑफ जी क्या बोल रहा है कि रियल नंबर है, इसमें टू भी इंक्लूडेड है, जी वाला सेट में डोमेन में क्या है, टू भी इंक्लूडेड है, मतलब इन दोनों का डोमेन क्या हो रहा है, डिफरेंट हो रहा है। क्या स्टूडेंट हो रहा है, डिफरेंट हो रहा है, Equal नहीं आ रहा है। कोडोमेन तो Equal आ गया, लेकिन डोमेन क्या आ रहा है, डिफरेंट आ रहा है, Equal नहीं है। जब डोमेन Equal नहीं है तो कैसे कंडीशन सेटिस्फाई कर नहीं कर रहा है Equal Function का। Equal Function में क्या बोलता है कि दोनों Function का डोमेन Equal होना चाहिए स्टूडेंट, बात समझ में आ रहा है। लेकिन यहाँ पे Equal नहीं है तो ये Function क्या होंगे, ये Equal नहीं कहलाएंगे। यहाँ पे लिख देंगे कि यहाँ पर लिख देंगे therefore, therefore the Function The function f and g are not equal, not equal function because, because क्या लिखेंगे, रीजन वही लिखेंगे, because domain of f, f is not equal to, equal to domain of g student, ठीक है। तो ये आपका हम यहाँ पे लिख देंगे, इसीलिए जो आपका है that is f जो Function होगा not equal to जी, ऐसे लिख देंगे। बात समझ में आ रहा है? हमें अब value of the Function proof करने की जरूरत नहीं है, जब यही जो पॉइंट क्लियर नहीं हो रहा है तो वैल्यू ऑफ द Function क्यों निकालेंगे, f x is equal to g, g x क्यों हम दिखाएंगे, क्योंकि यहीं पे हमें क्लियर दिख रहा है कि डोमेन दोनों का इक्वल नहीं है, तो हम क्यों उसको टाइम वेस्ट करना जाए स्टूडेंट, इस तरीके से डायरेक्ट हम लिख देंगे, ठीक है। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर टू। I hope का आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा स्टूडेंट। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या दिया होगा आपका। देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या दिया आपका। क्वेश्चन नंबर थर्ड ये दिया है कि एफ जो आपका Function है वो इंटीजर टू इंटीजर जा रहा है, जी जो Function है वो भी क्या जा रहा है, इंटीजर टू इंटीजर जा रहा है। Given be a function defined by f x is equal to n comma n square such that n belong to integer. इसका कहने का मतलब सिंपली होता है student n comma n square मतलब क्या, इसका कहने का मतलब सिंपली ये होता है स्टूडेंट कि इसका कहने का मतलब जो दिया है आपका f is equal to n comma n square such that n belong to Z. इसका मतलब हम सिंपली इसको लिख सकते हैं स्टूडेंट कि एफ अगर एन पुट करेंगे हम, एफ जो अगर एन पुट करते हैं तो क्या आ रहा है, एन स्क्वायर आ रहा है, जहां पे एन बिलोंग कर रहा है इंटीजर को। इसका कहने का मतलब ये होता है कि f n equal to n square, यही तो वैल्यू होता है कि ये पुट करते हैं तो क्या मिलता है हमें, ये ऑब्टेन्ड होता है, आउटपुट मिलता है। तो वही F N equal to क्या होगा, एन स्क्वायर, ठीक है, हमने इसको लिख दिया। उसी तरीके से दिया है कि g x is equal to n comma mod n square, जहां पे एन बिलोंग करा है इंटीजर को, तो ठीक इसी तरीके से इसको भी लिख देंगे कि g x is equal to क्या दिया है स्टूडेंट आपका, जी दिया है, बस जी इक्वल टू देगा। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं student, g is equal to n comma mod n का स्क्वायर इस तरीके से दिया है, जहां पे एन बिलोंग टू इंटीजर कर रहा है, तो हम इसको इस, इस तरीके से लिख सकते हैं, जी एन पुट किया तो क्या मिला हमें, मोड एन का स्क्वायर मिला। बात समझ में आ रहा है? तो ये हमें दिया है, तो हमें बताना है कि ये Function दोनों क्या है, इक्वल है कि नहीं है स्टूडेंट। तो देखिए यहाँ पे देखिए Function क्या जा रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिंस सॉल्व करते हैं आप कि क्या दिख, दिख रहा है कि एफ जो आपका जो Function जा रहा है जेड टू जेड जा रहा है, मतलब इसका डोमेन भी जेड है और जी का भी डोमेन क्या है, जेड है। को डोमेन क्या है, एफ का जेड है और को डोमेन जी का भी जेड है, मतलब इसके डोमेन और को डोमेन दोनों Function के क्या है, आपस में इक्वल है। यहाँ बात क्लियर आ गया, तो यहाँ पे लिख देंगे since domain of Domain of f is equal to domain of g, ये बात क्लियर आ गया। और क्या बात करा गया है, क्लियर हो गया कि codomain of f is equal to codomain of g, codomain of g, ये दो बात क्लियर हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, हमें वैल्यू निकालना है कि वैल्यू आ रहा है इक्वल आएगा कि नहीं आएगा। तो देखिए स्टूडेंट, जेड हमें दिख रहा है, यहाँ से देखिए कि एफ एन की अगर वैल्यू पुट करें, एफ एन की वैल्यू पुट करें तो क्या आ रहा है, एन स्क्वायर आ रहा है। उसी तरीके से जी एन की वैल्यू पुट करें तो क्या आ रहा है, मोड एन का स्क्वायर आ रहा है। तो स्टूडेंट आपको पता है मोड का मतलब क्या होता है कि मोड में जितनी वैल्यू आएंगी वो पॉजिटिव वैल्यू आएगी। तो आपको पता है कि अगर कोई भी चीज़ का हम स्क्वायर करते हैं तो या तो निगेटिव वैल्यू हो या पॉजिटिव वैल्यू हो, निगेटिव वैल्यू हो या पॉजिटिव वैल्यू हो, अगर उसका हम स्क्वायर करते हैं तो क्या आता है, हमें रिजल्ट पॉजिटिव ही नंबर रिटर्न होता है। क्या मिलता है हमें, पॉजिटिव नंबर ही मिलता है। तो मोड की कोई यहाँ पे बात ही नहीं रही, हमेशा क्या मिलेगा यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू मिलेगा। तो हम इसको सिंपली लिख सकते हैं g of n is equal to n square, mod n square को हम क्या लिख सकते हैं, एन स्क्वायर लिख सकते हैं। बात समझ में आ रहा है। तो अब देखिए student, F N, F N और जी एन दोनों की वैल्यू क्या होगी, इक्वल हो गई। यहाँ पे एन स्क्वायर हो गया, यहाँ पे भी एन स्क्वायर हो गया। और यहाँ पे बोल भी रहा है कि यहाँ पे एन क्या बोल बिलोंग कर रहा है, इंटीजर को भी, और यहाँ पे भी क्या बोल रहा है कि एन बिलोंग टू इंटीजर। देखिए यहाँ पे बिलोंग टू इंटीजर, तो हर एक पॉसिबल नहीं है ना कि हर एक वैल्यू को हम एन की पुट करेंगे तो एन स्क्वायर फाइंड आउट करेंगे। लॉट ऑफ वैल्यू जो होंगे इंटीजर में है, लॉट ऑफ, तो हर एक वैल्यू को पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ से साफ साफ हमें दिखाई दे रहा है कि हाँ अगर वैल्यू पुट करेंगे तो दोनों क्या आएंगे, इक्वल ही आएंगे। पुट करके देखिए, एफ वन पुट करेंगे तो एन स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर तो वन ही आएगा। यहाँ पर भी एन की वैल्यू वन पुट करें तो जी वन, वन का स्क्वायर वन ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ से साफ साफ दिखाई दे रहा है कि जो एफ एन जो होगा वो क्या होगा, जी एन के इक्वल होगा, इक्वल होगा स्टूडेंट। जब इक्वल हो गया तो वैल्यू भी क्या हो गया आपस में, दोनों इक्वल हो गया। तो हम यहाँ से देखिए क्या डोमेन को डोमेन इक्वल हो गया, वैल्यू ऑफ the function भी इक्वल हो गए। तो हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे हम लिख सकते हैं स्टूडेंट कि therefore function f and g are equal function, equal function that is f is equal to g। So करना था तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे, हेंस प्रूव्ड, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन थ्री को सॉल्व कर देंगे। I hope कि आपको ये तीनों क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे स्टूडेंट, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने क्या कवर किया कि difference between relation and function क्या होता है, Equal Function क्या होता है, Equal Function पे तीन हमने एग्जांपल्स को भी देखा है स्टूडेंट, ठीक है। तो सारा जो टॉपिक था वो कवर कर दिया। नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे स्टूडेंट, एक्सरसाइज 3.1 को हम सॉल्व करेंगे स्टूडेंट, ठीक है। तो वीडियो वीडियो को लाइक करिएगा स्टूडेंट, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिएगा कि आपको जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन जाएगा। और अपने फ्रेंडों के साथ भी शेयर करिएगा स्टूडेंट को, उनको भी मैथ पढ़ने में ईजी हो सके स्टूडेंट, और उनको भी मेरे चैनल की वजह से हेल्प मिल सके स्टूडेंट, ठीक है। और अपने अच्छा खासा हम लोग एक यूट्यूब फैमिली बना सके स्टूडेंट, और इसी तरीके से ग्रो करते रहें, मैथ अच्छे तरीके से आता रहे स्टूडेंट। तो आज के लिए इतना ही student, thanks for watching my video. जय हिंद, जय Bharat, have a nice day.